हेलो एवरीवन, एक बहुत ही बड़ी अपडेट आप सबके लिए आ चुकी है। वो बच्चे जिनको अभी सीट नहीं मिली थी in the first round of counselling and जो बच्चे अपग्रेड करना चाहते हैं अपने डिज़ायर्ड और ड्रीम कॉलेज के अंदर, उनके लिए यहाँ पे vacant seats जो हैं वो अवेलेबल हो गई हैं। इस साइड पे आपके यहाँ पे कॉलेजेस दिखे हैं और यहाँ पे आपके प्रोग्राम्स हैं और यहाँ पे आपकी सीट्स हैं according to your caste and according to your category, ठीक है। तो यहाँ पे अंडर ग्रेज अनरिजर्व बच्चे जो हैं उनके लिए कुछ ये सीट्स हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं आचार्य नरेंद्र देव के अंदर जो सीट्स अवेलेबल हैं वो बीकॉम ऑनर्स के लिए हैं, BSc honours biomedical science, botany, chemistry, computer science, यहाँ पे आप देख सकते हैं। बीकॉम के लिए अनरिजर्व के लिए सिर्फ एट सीट्स ही रह गई हैं, सिर्फ एट सीट्स। और ये मत सोचिएगा कि एट सीट्स हैं और बाकी बच्चे जो हैं, जो कई बच्चे होंगे जो आचार्य नरेंद्र देव के अंदर सीट नहीं लेना चाहते होंगे, जिनको फर्स्ट राउंड के अंदर सीट्स एलोकेट हुई हैं, तो वो भी क्या करेंगे, वो भी अपग्रेड करेंगे, ठीक है। तो वो भी सीट्स जो हैं वो वेकेंट होंगी। फॉर एग्जांपल, जैसे मैं एग्जांपल ले लेती हूँ, मान लीजिए आचार्य नरेंद्र देव के अंदर कुछ बच्चे हैं जिनका, जिनके एडमिशन जो है वो बी कॉम ऑनर्स में हो गया था in first round of counselling, ठीक है। अब वो जो बच्चे हैं वो चाहते हैं कि मेरा इससे ऊपर वाले कॉलेज के अंदर एडमिशन हो, तो वो अपग्रेड के ऊपर दबाएंगे। एंड अगर उनका एडमिशन किसी दूसरे कॉलेज में हो जाएगा, मान लीजिए दस बच्चे हैं ऐसे, तो वो जो दस बच्चे हैं वो दूसरे कॉलेज में शिफ्ट हो जाएंगे और आपके पास अट्ठारह सीट बचेंगी for Acharya Narendra Dev B com honours, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखें ई डब्ल्यू एस की ज़ीरो सीट्स हैं। अब इसका मतलब ये नहीं है कि ई डब्ल्यू एस का बच्चा आचार्य नरेंद्र देव के बी कॉम ऑनर्स के अंदर एडमिशन ले ही नहीं सकेगा, राइट। होगा, उनकी भी एडमिशन होगी ई डब्ल्यू एस, यहाँ पे ओ बी सी वालों को भी होगी, S C S T Sikh minority वालों की भी होगी, पी डब्ल्यू बी डी वालों की भी होगी। लेकिन यहाँ पे ये सीट्स, इस ये सीट्स जो शो की जा रही हैं वो उन बच्चों की भी साथ में ही हैं, मतलब कि ये सिर्फ इतनी सीट्स बच गई हैं, राइट। इसमें किसी ने एडमिशन नहीं लिया, इसमें किसी ने भी सीट बुक नहीं की है इन सीट्स के अंदर, ओके। लेकिन कई बच्चे ऐसे होंगे जो अपग्रेड करेंगे, राइट, सो वो सीट भी वेकेंट होंगी। तो इससे घबराना नहीं है थोड़ा, राइट। आप इससे ज़्यादा सीट्स ही मानकर चलिए। अगर यहाँ पे अनरिजर्व की आठ सीट शो कर रहा है, मतलब इससे ज़्यादा सीट्स अवेलेबल हैं, ट्वेंटी तक तो हो ही जाएंगी, राइट, ट्वेंटी थर्टी सीट्स तो अवेलेबल हो ही जाएंगी, क्योंकि काफ़ी बच्चे हैं जो अपग्रेड कर रहे हैं, ओके। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। अगर हम देख लें यहाँ पे कुछ और कॉलेजेस की भी देखें, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर हम दौलत राम की देखते हैं, चलिए दौलत राम के अंदर अगर हम बात करें यहाँ पे बीए पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स की, तो यहाँ पे अनरिजर्व के लिए ज़ीरो सीट्स अवेलेबल हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सीट्स दौलत राम के अंदर भर चुकी हैं, जैसे कि हर साल होता ही है, जितने भी नॉर्थ कैंपस के कॉलेजेस हैं उनकी ज़्यादातर जो सीट्स है वो फर्स्ट राउंड से ही भरनी शुरू हो जाती है। तो यहाँ पे आप ज़ीरो देख के थोड़ा सा डर मत जाइएगा, राइट, थोड़ा सा अभी रखिए, क्योंकि कई जो हैं बच्चे होंगे जो दौलत राम को छोड़कर ऊपर जाने की कोशिश करेंगे, हिंदू हंसराज में जाने की कोशिश करेंगे। तो वो जो बच्चे होंगे वो ज़ीरो से यहाँ पे जो सीट्स होंगी वो बढ़ जाएँगी, ठीक है? तो जो यहाँ पे सीट्स हैं इससे घबराना नहीं है, इससे ज़्यादा ही सीट्स आपके पास अवेलेबल होंगी क्योंकि बच्चे काफ़ी अपग्रेड करने वाली हैं, ठीक है? सो यहाँ पे आगे बढ़ अगर हम तो लाइक और भी कॉलेजेस देख लेते हैं, लाइक हंसराज देख लेते हैं। हंसराज में अगर हम गार्गी भी यहाँ पे है, गार्गी गार्गी का मैथमेटिक्स ऑनर्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे ज़ीरो फॉर अनरिजर्व्ड है, right, and E W S के लिए थ्री है, ओके, कुछ इस तरह की हैं। यहाँ पे अगर आप देखें हंसराज की, हंसराज की अगर हम B A honours in English की देखें तो सब ज़ीरो ही हैं ज़्यादातर इसमें, ठीक है। सारे के लिए मतलब सीट्स बुक हो गई हैं, बच्चों ने बुक कर ली हैं। सो यहाँ पे अगर हम आगे बढ़ते हैं इंद्रप्रस्था के ऊपर, इंद्रप्रस्था में भी most, most of the seats जो हैं वो बुक हो चुकी हैं, लेकिन थोड़ा बहुत आप अभी भी अपने ऊपर भरोसा रखिए, आपको कुछ ना कुछ ज़रूर मिलेगा, I am sure about it, ठीक है। जीसस एंड मैरी के अंदर भी most of the seats book हैं हर एक कोर्स के लिए, ओके। आगे अगर हम बढ़ें कमला नेहरू के अंदर देखें तो कमला नेहरू के अंदर भी हैं थोड़ी seats, okay, like Hindi honours के लिए थोड़ी सीट्स हैं, बाकी मोस्ट ऑफ द कोर्सेज के लिए कम ही हैं यहाँ पे, ओके। किरोड़ीमल के अंदर भी सारी ज़्यादातर भर चुकी हैं सीट्स। यहाँ पे अगर आप देखें स्टैटिस्टिक्स के लिए भी भर चुकी हैं, फिजिक्स ऑनर्स के लिए काफ़ी सीट्स अभी हैं, अनरिजर्व के अंदर भी फोर्टीन है, nine, four and seven seats यहाँ पे। बाकी लेडी श्री राम के अंदर भी मोस्ट ऑफ द सीट्स भर चुकी हैं, ओके। इसके बाद अगर हम मैत्री की बात करें तो मैत्री कॉलेज में भी थोड़ी बहुत सीट हैं कई कई कोर्सेज़ के अंदर, ठीक है। तो इस तरह से आप अब यहाँ पे बड़ी बात आती है कि ये जो सीट्स देखकर हम क्या आइडिया कैसे लगा सकते हैं कि हमें ये कॉलेज मिल सकता है या नहीं मिल सकता। सबसे पहले आपको चेक करना है कि कौन से ऐसे कॉलेजेस हैं जिनके अंदर सीट्स वेकेंट हैं, राइट। जो कोर्स आप करना चाहते हैं उनके अंदर सीट्स वेकेंट है। लाइक फॉर एग्जांपल जैसे मैंने आपको बोला दौलत राम का बताया, जीसस एंड मैरी का बताया, ठीक है, गार्गी का बताया, हंसराज हिंदू का बताया, ठीक है। इनके अंदर जो सीट्स हैं वो कम अवेलेबल हैं, जो कि होता है हर साल होता है, कम सीट्स हैं, लाइक ज़ीरो हैं, शो तो ज़्यादातर ज़ीरो कर रहा है, लेकिन मे बी ऐसा हो सकता है दस बारह सीट्स पड़ी हूँ अभी भी, क्योंकि अपग्रेड कर सकते हैं कई बच्चे, लेकिन कई तो सेटिस्फाइड ही होते हैं because Hansraj Hindu are very good colleges, so कई बच्चे सेटिस्फाइड भी होंगे, वो नहीं अपग्रेड करेंगे। सो इन कॉलेजेस के अंदर थोड़ा चांस कम हो सकता है, राइट, because यहाँ पे अभी आपको ज़ीरो सीट शो कर रहा है, लेकिन डेफिनेटली वो बच्चे जिनका थोड़ा स्कोर अच्छा है, राइट, वो फिर भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि उनका हिंदू हंसराज के अंदर हो जाए, ओके। या फिर वो बच्चे एक्सेप्ट कर, एक्सपेक्ट कर सकते हैं जिनका नॉर्थ कैंपस में अभी थोड़े कॉलेजेस जो थोड़े इतने अच्छे नहीं हैं उनके अंदर हुआ है, ठीक है, तो वो एक्सपेक्ट ज़रूर कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ आप वो कॉलेजेस को ज़रूर टारगेट कीजिएगा, जैसे यहाँ पे मिरांडा का भी देखें तो सारा ज़्यादातर ज़ीरो सीट्स ही शो कर रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं उन कॉलेजेस को ऊपर रखिएगा, अपने कोर्स को मत कॉम्प्रोमाइज़ करिएगा प्लीज़। ये मैं पहले आपको बता दूँ, कोर्स को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, उन कॉलेजेस को आपको ऊपर रखना है जिनके अंदर कुछ ना कुछ सीट अवेलेबल हैं, लाइक जिनके अंदर कुछ दस सीट्स हों, आठ हों, ठीक है, चौदह हों, जो कि फाइव से ऊपर हों, ठीक है, पाँच सीट्स से ऊपर, छः सात आठ और उसके ऊपर कोई सीट शो कर रहा हो कि इतनी सीट्स बची हैं इसके अंदर, इस कॉलेज के अंदर, तो उन कॉलेजेस को ऊपर रखिएगा। फिर आपकी जो चांस है नेक्स्ट राउंड के अंदर आपको चांस बढ़ जाएँगे आपके, आपको सीट मिलने के, राइट, चांस आपके बढ़ जाएँगे। लेकिन कोर्स के साथ कॉम्प्रोमाइज़ मत करिएगा, लाइक जैसे हिंदी ऑनर्स की तो अभी भी काफ़ी सीट्स बची हुई हैं नॉर्थ कैंपस के भी कॉलेजेस के अंदर, साउथ में भी काफ़ी बची होंगी, लेकिन कई बच्चे होते हैं जो हिंदी ऑनर्स नहीं करना चाहते हैं, राइट, तो अपने कोर्स के साथ कॉम्प्रोमाइज़ मत करिएगा। लेकिन कॉलेज आप देख सकते हैं, कॉलेज को आप वो देख सकते हैं किस कॉलेज के अंदर काफ़ी सीट्स अवेलेबल हैं, जिस कॉलेज के अंदर ज़्यादातर सीट्स अवेलेबल हैं उनको आप प्रेफरेंस में ऊपर रखने की कोशिश करिएगा, ठीक है। एंड सेकेंडली आप उन्हीं प्रेफरेंसेस को चेंज कर पाएंगे जो कि आपकी वो बच्चों के लिए जिनको फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट हो गई है, वो उसी प्रेफरेंस को चेंज कर पाएंगे जो उनकी प्रेफर्ड कॉलेज के ऊपर होंगी, हायर वाली प्रेफरेंसेस को, ठीक है। तो आप अगर सेकेंड राउंड के अंदर जाना चाहते हैं तो आप उसके हिसाब से कर सकते हैं इस वेकेंट सीट से, ओके। सो ये जो चीज़ें थी, ये यहाँ पे अगर आप देखें तो Shaheed Rajguru college of applied science for women, तो यहाँ पे काफ़ी सीट्स आपको दिख रही हैं, ठीक है। तो इसके अंदर भी आप देख सकते हैं, ओके। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं B B A F I A, इसके लिए भी काफ़ी सीट्स हैं, अनरिजर्व के लिए एक है, तो आपको पाँच छः तो मिल ही जाएंगी आराम से, ठीक है। Because कई चाहेंगे कि हमारा कोई इससे ऊपर वाले कॉलेज में हो जाए, ठीक है, या कई बी एम एस में चले जाएंगे, बी ई बी ई के अंदर चले जाएंगे, राइट। सो ये चीज़ आप देख सकते हैं। एंड और भी कॉलेज अगर मैं आपको बताऊं थोड़ा सा, यहाँ पे श्री वेंकटेश्वरा का अगर आप देखें तो श्री वेंकटेश्वरा का यहाँ पे बायोलॉजिकल साइंस के अंदर काफ़ी सीट्स बची हैं अभी, ठीक है। और इसके अंदर आप ट्राई कर सकते हैं, अगर आपको ये कोर्स अच्छा लगता है तो आप कर सकते हैं। इसके साथ साथ B B S C honours in electronics के अंदर भी काफ़ी सीट्स आपकी बची हैं, तो इसके लिए भी आप जा सकते हैं श्री वेंकटेश्वर, श्री वेंकटेश्वरा में। एंड सेंट स्टीफेंस की बात करें तो सेंट स्टीफेंस के अंदर आपको ज़्यादातर सीट्स देखने को मिल रही है, यहाँ पे again B A Hindi honours में देखने को मिल रही हैं। एंड आप यहाँ पे देख सकते हैं B programme in history and political science के अंदर भी सीट्स हैं यहाँ पे अभी, ओके। तो इन कोर्सेज़ को आप ट्राई कर सकते हैं, ओके। इसके बाद अगर यहाँ पे जाकिर हुसैन का दिया हुआ है, जाकिर हुसैन के अंदर भी इतनी सारी सीट्स वैसे अवेलेबल नहीं हैं। This is for B A programme in history and political science के अंदर थोड़ी सीट्स हैं इसमें, ठीक है। सो ये आप इस तरह से थोड़ा सा ऑब्जर्व करिए, थोड़ा सा आपको आपको पता ही है you are having two days, ठीक है, दो डे दिन है आपको प्रेफरेंसेस चेंज करने के, ओके। एंड सेकेंडली आपके पास अच्छी तरह से दिमाग लगाकर ये सब चीज़ें आपको करनी है। इस बार तो आपको अपना एडमिशन सिक्योर कराना ही कराना है, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। सो बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से भरिएगा।
अपनी प्रेफरेंसेस को, इन सारे के सारे ये जो वैकेंसीज है सबको ऑब्जर्व करिएगा अच्छी तरह से कि किस कॉलेज के अंदर कितनी सीट्स अवेलेबल हैं और जो सीट्स अवेलेबल हैं उससे सेम उतनी ही सीट्स नहीं होंगी, उसके अलावा भी सीट्स होंगी क्योंकि बच्चे अपग्रेड करेंगे, ऊपर नीचे जाएंगे, राइट। सो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। I hope आपको ये सब चीज़ें क्लियर होंगी। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।